हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे Photoshop में color balance tool कैसे यूज किया जाता है। तो color balance tool use करने के लिए हम कोई बैकग्राउंड क्रिएट करते हैं, तो क्रिएट न्यू पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक साइज़ लेंगे बारह सौ अस्सी इंटू सात सौ बीस का और उसका बैकग्राउंड हम वाइट रखेंगे और उसे क्रिएट कर लेंगे। क्रिएट करने के बाद यहाँ पेन टूल हम सिलेक्ट करेंगे और इसमें कोई कलर फिल कर देंगे सिलेक्ट करने के बाद। तो यहाँ हम डबल क्लिक करेंगे और ये कलर फिल हो चुका है। अब हम ऊपर जो इमेज लिखा हुआ है उस पर जाएँगे और एडजस्टमेंट इस पर क्लिक करेंगे और नीचे जाएँगे color balance पर क्लिक करेंगे या फिर कंट्रोल बी प्रेस करके भी हम इसे एक्टिव कर सकते हैं color balance को। तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये इंटरफेस ओपन हो चुका है। अब हम इसमें यूज करके देखते हैं, जैसे शियान और मैग्नेटा येलो ये सब color balance हम कर सकते हैं। तो ये बैलेंसिंग हो रहे हैं। इधर साइड में ले गए, नीचे लिखा हुआ है टोन बैलेंस, यानी कि हम शैडो के रूप में भी एक बैकग्राउंड को क्रिएट कर सकते हैं। तो ये शैडो के रूप में हो रहा है, देखिए बिल्कुल शैडो, मतलब इतना लाइटिंग नहीं रहेगी इसमें, हल्का शैडो में रहेगा। फिर मिड टोन भी चेक करते हैं, तो ये इधर लेगा, काफ़ी अट्रैक्टिव बन रहा है वैसे शैडो में भी, रेड ज़्यादा अच्छा लग रहा है। फिर हाईलाइट्स, हाईलाइट्स पे अगर हम गए तो देखिए मतलब बैकग्राउंड ज़्यादा हाईलाइट दिखेगा, मतलब तेज़ी आएगी बैकग्राउंड में। तो जैसे येलो देखिए कितना हार्ड कलर दिख रहा है, तो मतलब हाईलाइट हो गया है। तो इस प्रकार हम color balancing यूज कर सकते हैं Photoshop में।